अगर पिंपल एक्ने और उनके दावों को लेके टेंशन में रहते हो कोई भी रेमेडी या क्रीम काम नहीं करती उन्हें ठीक करने में तो एक बार इस एंटी एक्ने क्रीम को लगा कर देखो आपके सारे पिंपल एक्ने गायब हो जाएंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस जब आप इन पत्यों को पूरी तरह से तोड़ लें फिर इन पत्यों को एक क्रशर में डालें आप चाहें तो मिक्सी ग्राइंडर भी यूज कर सकते हैं लेकिन ये पत्यों थोड़ी कम हैं इसलिए मैंने यहां पर क्रशर लिए और इसमें थोड़ा सा आप पानी आड़ करें या फिर रोज वाटर और इसके बाद में इन्हें क्रश कर लें अच्छे से कुलसी के पत्ती बेसल लिप्स में कुछ एंटी इंप्रमेट्रिक पॉपर्टीज होती हैं जो कि फिंपल्स की स्वेलिंग को कम करती हैं साथी एक्ने स्कार्स को भी रिमूब करने में आपके हेल्प करती हैं अब मैंने इन पत्के को क्रश कर लिया है इसके बाद में आप इसे इस ट्रेनर से चान लें या फिर मेरी तरह इस तरीके से एक बोल में एड़ कर दें इसके बाद मैं यहां पर लूँगी दो चमच ऐलोवेरा जेल अगर आप ऐलोवेरा जेल यूज नहीं करना चाहते तो आप कुमबर जेल ले सकते हैं या कोई और जेल भी ले सकते हैं अब लास्ट मैं मैं यहां पर एड़ करूंगी टी ट्री एसेंशल ओयल यह एसेंशल ओयल एक्ने और पिंपल्स को रिमूब करने में सबसे ज़ादा आपके हेल्प करता है अगर आप इसे एड़ करते हैं तो बहुत ज़ादा फायदे में रहेंगे मैं यहां पर एड़ और फिर इसके बाद मैं इसको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लूँगी मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और जो हमारी एंटी एक्नी क्रीम है वो बनकर तयार हो गई है आप देख सकते हैं इसके बाद में आप इसे किसी भी एर-टाइट कण्टेनर में फिल करके रख सकते हैं ये एक महीनी तक खराब ही नहीं होगी आप इसे फरिज में स्टोर करके रखनेंगे तो हो सकता है ये एक महीनी से ज़्यादा चल ज़ाए करने के बाद में सो जाए और इसे अपना काम करने दें आप सच में 15 दिन में इतने अच्छी रिजर्स देखेंगे कि आपके एक्रिम और पिंपल्स बूपल्स रिमूव हो गये हैं आप एक बार इस क्रीम को बना कर देखिए ये सच में काफी ज्यादा एफेक्टिव हैं और आपको ये क्रीम पसंद आई है और आप चाहते हैं कि आप ये क्रीम बनाएं तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना और तो मिलते हैं नेक्स वीजियो में तब तक के लिए थैंक्क्यू और बाई बाई